सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं Gaurav Srivastava. आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। आज जो हमारा चर्चा का मुद्दा है वो बहुत अहम है, क्योंकि इस मुद्दे का सीधी सीधी जनता से जुड़ाव है और साथ ही साथ जनता को यहाँ से वहाँ जाने में, यानी यात्रा करने में या परिवहन करने में या अपने यहाँ दूसरी जगह पर पहुँचने में महत्वपूर्ण स्थान है। और इसके माध्यम से ही जो यात्री हैं वो अलग अलग बड़ी जगहों पर जाते हैं, दूर दराज के इलाके की यात्रा करते हैं, कुछ नौकरी के संबंध में हो, चाहे काम के संबंध में हो, चाहे रिश्तेदारी संबंध में हो, चाहे एक सुख में हो, चाहे दुख में हो, हर माध्यम में जो लोग हैं वो ट्रेन का उपयोग करते हैं। और अगर बात करें ज़मीन के, तो ज़मीन के सबसे मजबूत संसाधनों में एक है, वो है ट्रेन। ट्रेन को सुरक्षित इसलिए माना जाता है क्योंकि ये ट्रैक पर दौड़ती है, यहाँ जाम नहीं लगता है, यहाँ लेट हो सकती है, जाम नहीं लगता है। और अगर वास्तव में बहुत कुछ कमी रह जाए, लापरवाही हो, तो भले ही यहाँ दुर्घटनाओं पर दुर्घटना के चांसेस बहुत कम होते हैं। और यहाँ पर जो आदमी की सुरक्षित यात्रा का जो वादा है वो हमेशा से मजबूत रहता है और लोग इसलिए इस संसाधन को सबसे ज़्यादा उपयोग करते हैं, यानी ट्रेन। ट्रेन अगर हम भारत की बात करें तो ट्रेन की शुरुआत अंग्रेजों के शासनकाल में हुई। जो पहली भारतीय रेल जो चलाई गई थी वो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन, और हालांकि इसकी शुरुआत बहुत पहले हुई थी, अठारह सौ सैंतीस में मद्रास में इसके लिए प्रस्ताव पास किया गया था। उसके बाद प्रस्ताव पास होने के बाद लगातार इस पर काम हुआ और 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में पहली ट्रेन चलाई गई और पहली ट्रेन चली ठाणे से मुंबई के बीच। सबसे बड़ी बात है कि ये जो ट्रेन होती है इसके माध्यम से लोग आवागमन करते हैं, पर जो पहली ट्रेन थी वो भाप की थी, भाप के इंजन से चालू हुई थी और इस ट्रेन में करीबन करीबन बीस डब्बे लगे हुए थे जिसमें चार सौ लोगों ने सवारी की थी और चार सौ लोगों ने शराबी यहाँ पर सवारी की थी और सवारी के साथ साथ कुल चौंतीस किलोमीटर की यात्रा यहाँ पर चार सौ लोगों ने की थी जब अठारह सौ तिरपन यानी सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन में पहली भारतीय रेल दौड़ी थी। हालांकि वो ब्रिटिश काल का समय है। और अगर हम विश्व की पहली गाड़ी की बात करें तो सत्ताईस सितंबर अठारह सौ पच्चीस में पहली भाप के इंजन की गाड़ी दौड़ी थी, जिसमें कुल मिला के अड़तीस डिब्बे थे, जिसमें छह सौ यात्री सवार थे और यह ट्रेन ने लगभग लगभग सैंतीस मील का सफ़र तय किया था और यह ट्रेन लंदन के डार्लिंगटन से स्टॉकटोन तक चली थी। तो ये तो ट्रेन की बात हुई कि विश्व में कब चली और उसके बाद भारत में इसकी शुरुआत कब हुई।
पर यहाँ पर ट्रेन जो आवागमन का सबसे महत्वपूर्ण साधन है, वहाँ पर तमाम तरह के प्रयास हुए, बेहतरी के प्रयास किए गए, किस तरह से इसको अपग्रेड किया जाए, किस तरह से इसको बेहतर बनाया जाए। और इसके लिए जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्ता संभाली थी, उसके बाद से लगातार ट्रेनों को बेहतर करने का प्रयास किया जा रहा था, जिसके लिए भी हाल में ही पीएम गति शक्ति योजना भी लाई गई, जिसके तहत वंदे मातरम एक्सप्रेस एक एक्सप्रेस गाड़ी लाई गई, जिसकी स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा की है। और इस ट्रेन के माध्यम से लोग जान सकते हैं कि हमारे यहाँ के ट्रैक भी इतने मजबूत हैं कि 180 और 200 किलोमीटर की यात्रा प्रति घंटे के हिसाब से भी हम कर सकते हैं। और अगर हम ट्रेन की व्यवस्था की बात करें तो भारतीय रेल की बात करें तो भारतीय रेल दुनिया की चौथी सबसे बड़ी रेल सेवा है। और अगर व्यावसायिक तौर पर बात करें कि व्यवसायीकरण पर कैसी है, तो व्यवसायीकरण पर यह दुनिया की सबसे बड़ी आठवीं व्यवसायिक इकाई है भारतीय रेल। वो भारतीय रेल जो उसकी किलोमीटर दूरी अगर हम बात करें तो सड़सठ हजार चार सौ पंद्रह किलोमीटर की इसमें दूरी है। और वो भारतीय रेल जो प्रतिदिन 21 लाख यात्रियों को यहाँ के वहाँ लेके जाती है, यात्रा कराती है, तो वहीं 35 लाख टन माल की ढुलाई भी करती है। यानी यहाँ पर यात्री सफर भी करते हैं और माल ढुलाई भी होती है मालगाड़ी के माध्यम से। आपने देखा है कि मालगाड़ी का भी यहाँ पर खासा प्रभाव है और मालगाड़ी के माध्यम से बड़े-बड़े संसाधनों का यहाँ पर आगमन होता है और चीज़ें यहाँ की वहाँ पहुँचाई जाती हैं, चाहे कोयला हो, चाहे जिप्सम हो, चाहे अन्य चीज़ें हो, खाद्य आपूर्ति हो, चाहे डीजल हो, चाहे पेट्रोल हो, और तमाम चीज़ें इस माध्यम से, मालगाड़ी के माध्यम से पहुंचाई जाती हैं। तो भारतीय रेल मैंने आपको बताया दुनिया की चौथी सबसे बड़ी सेवा है। और साथ ही साथ अगर सेवा की बात करें तो ये विश्व की आठवीं सबसे बड़ी व्यावसायिक इकाई है। सबसे बड़ी इसलिए क्योंकि यहाँ पर बारह दशमलव सत्ताईस लाख लोग भारतीय रेल के कर्मचारी हैं, केंद्रीय कर्मचारी हैं, भारतीय रेल में काम करते हैं। उसके बाद भारतीय रेल लगातार दिन प्रतिदिन अपने आप को अपग्रेड करती आ रही है, बदलाव करती आ रही है, बेहतर करने का यहाँ प्रयास किया जा रहा है। पर यहाँ प्रयास केवल अगर हम कागजों की बात करें, कागजों में भी हुआ है तो कहीं ना कहीं या यहाँ पर धरातल पर, पर प्रयास होने लगा है, पर अभी भी कई बातें ऐसी हैं जिन पर ध्यान देना बहुत आवश्यक है। यहाँ सुविधाएं तो हैं, यहाँ किराया लिया जाता है, पर यहाँ पर व्यवस्थाएं वो नहीं मिलती जो कि यात्रियों का मौलिक अधिकार है, उनका अधिकार है। यानी अगर हम किसी ट्रेन का टिकट लेते हैं तो टिकट के साथ साथ अगर हम उसमें यात्रा करते हैं तो वहाँ पर हमको सुविधाएं मिलनी चाहिए। सुविधाएं आपको पानी की हो गई, सुविधाएं आपको प्रसाधन की हो गई, सुविधाएं आपको चादर की हो गई अगर आप वातानुकूलित डिब्बे में सफ़र कर रहे हैं, सुविधाएं आपको साफ सफाई की हो गई, सुविधाएं आपको चार्जिंग पॉइंट की हो गई, सुविधाएं आपको सफाई की हो गई और सुविधाएं आपको यहाँ पर जो कीटनाशक भी डाले जाते हैं व्यवस्थित कर से, जिससे कि मच्छर और अन्य जीव जंतु गाड़ी के अंदर ना आ पाए। और ऐसा ही प्रयास यहाँ पर हमेशा किया जाता है। पर अभी चर्चा का विषय ये है कि अगर हम रेलगाड़ी में यानी ट्रेन में सफ़र करते हैं तो हमको जो सुविधाएं मिलती हैं वो सुविधाओं में भी यहाँ पर कुछ विरोधाभास है। विरोधाभास ऐसे कि अगर जो कंपार्टमेंट है और कंपार्टमेंट में बहत्तर सीटें हैं तो बहत्तर सीटों से अधिक यात्री बैठ जाते हैं। और अगर 108 सीटें हैं जनरल डिब्बे में, जिसको आज के समय में दीनदयाल जो है कंपार्टमेंट कहा जाता है, पहले तो जनरल डिब्बा कहा जाता था, जनता डिब्बा कहा जाता था, अब ये डिब्बा दीनदयाल डिब्बे के नाम से मशहूर हो गया है। जैसे कि विकलांग को आज के समय में हम लोग भारत में दिव्यांगजन बोलते हैं, ऐसे ही आज के समय में जो जनता डिब्बा है, जो जनरल डिब्बा है, उसको दीनदयाल डिब्बा भी कहकर लोग बुलाते हैं और वो लिखा भी जाने लगा है अब भारतीय रेलों के डब्बों पर। और इस डब्बे में अगर बात करें तो 108 से 132 सीटें इसमें होती है, अलग-अलग डिब्बों में अलग-अलग होती है। पर यहाँ पर जो लोग उसमें सवार होते हैं, अगर हम अभी कोरोना समय की बात करें तो यहाँ पर तो टिकट के हिसाब से टिकट दिए जाते हैं, वेटिंग नहीं दी जाती है। पर उसके बावजूद जो स्थिति रही है वो स्थिति ये रही है कि टिकट 132 बांटे गए और उसमें यात्री सवार होते हैं 400, यानी जो लोग टिकट लेके यात्रा कर रहे हैं उनको सीट ही नहीं मिल पाती है। गिने चुने लोग बैठते हैं, कुछ खड़े रहते हैं और कई लोग बड़ी दूरियों की यात्राएं पैदल खड़े खड़े करते हैं, यानी ट्रेन में खड़े खड़े। कुछ डिब्बों के पास बैठे रहते हैं, कुछ जीनों पर बैठे रहते हैं, कुछ लैट्रिन बाथरूम में घुस जाते हैं, कुछ किनारे दरवाजे किनारे बैठे रहते हैं, कुछ ऊपर वाली जहाँ पर सामान रखा जाता है वहाँ पर बैठे रहते हैं। तो यहाँ पर जो व्यवस्था है वो 132 की जगह 400 पहुँच जाती है और जो खामियाजा भुगतती है वो भुगतती है जनता। यानी अगर आप टिकट बांट रहे हैं तो आपको टिकट इस हिसाब से बांटने चाहिए कि अगर 132 की सीट है तो उसमें 132 यात्री ही सवार होने चाहिए। पर यहाँ पर जनरल डिब्बे के नाम पे, दीनदयाल डिब्बे के नाम पे टिकट बांट दी जाते हैं और वहाँ पर होता है संघर्ष बैठने का, सीट का। हालांकि सीट का संघर्ष हिंदुस्तान में समेत तमाम विश्व में केवल एक ही बात पर होता है, वो होता है सत्ता की कुर्सी पर। पर यहाँ पर सीट का संघर्ष होता है ट्रेन में भी, कि ट्रेन में यहाँ पर सीट कैसे मिलेगी, खिड़की वाली सीट कैसे मिलेगी, हमको सीट कैसे मिल पाएगी, और सामने वाला आदमी अगर खड़ा है तो खड़ा रहे, पर हमको सीट चाहिए।
और सामने वाला आदमी खड़ा ही क्यों नहीं होता है? यहाँ पर जब 132 की सीटों के बाद यहाँ पर 400 आदमी अगर सफ़र करेंगे तो आदमी वहाँ पर खड़े ही रहेंगे। एक सीट तो केवल मिलेगी 132 लोगों को, और जो बाकी लोग रहेंगे कि लगभग लगभग पौने तीन सौ, वो लोग केवल और केवल सवार होंगे, खड़े खड़े जाएंगे, खड़े खड़े यात्रा उनकी होगी केवल खड़े खड़े, क्योंकि रेल मंत्रालय ने व्यवस्था तो की है पर व्यवस्था चाक चौबंद नहीं है और उस व्यवस्था में तमाम पैच है। अब अगर हम बात करते हैं आरक्षण प्रणाली की, आरक्षण प्रणाली की बात की जाती है तो यहाँ पर जो टिकट है वो टिकट दिए जाते हैं, वेटिंग के दिए जाते हैं, और साथ ही साथ यहाँ पर कमाई के लिए एक व्यवस्था और लागू कर रखी है, वो लागू कर रखी है तत्काल सेवा। और ये तत्काल सेवा लागू होती है एक या दो दिन पहले, यानी जब लोग अपना टिकट कैंसिल कराते हैं उसके बाद जो सीटें बचती हैं तो वो एक या दो दिन के बाद आखिरी में जब ट्रेन जानी होती है उसके एक दिन पहले तत्काल सेवा के माध्यम से यात्रियों को महंगे दामों पर दी जाती है। यानी अगर आपको तत्काल सेवा में कोई टिकट लेना है तो आपको एक दिन पहले संपर्क करिए और हो सकता है आपको वहाँ तत्काल सेवा में टिकट मिल जाए। सामान्य सेवा में हो सकता है आपको 200 वेटिंग मिले, 150 वेटिंग मिले, 100 वेटिंग मिले, 500 वेटिंग मिले, और त्योहारों के मौसम में वेटिंग दो दो हज़ार तक जाती है। पर आपको अगर टिकट लेना है तो अगर आप एक दिन पहले तत्काल सेवा में संपर्क करेंगे, तत्काल माध्यम से संपर्क करेंगे, तत्काल सेवा जो जनरल सेवा की अलग सेवा है, तो हो सकता है आपको यहाँ पर सीट मिल जाए। और जो बड़े लोग हैं, जो धनाढ्य लोग हैं, वो तत्काल सेवा का उपयोग करते हैं और आराम से सीटें उसको प्राप्त कर लेते हैं। क्योंकि जो तत्काल सेवा है वो वातानुकूलित सभी डब्बों में लागू होती है। एसी थ्री टायर हो गए, टू टायर हो गए, थर्ड एसी हो गया, सेकंड एसी हो गया, फर्स्ट एसी हो गया, जो स्लीपर का कोच हो गया, उसके तमाम डब्बे लगते हैं, उसमें मिलती है। और अगर आपको अर्जेंट सफ़र करना है तो आराम से आप तत्काल सेवा के माध्यम से सफ़र कर सकते हैं। पर यहाँ पर सबसे ज़्यादा खामियाजा भुगतती है वो भुगतती आम जनता, जो जो इस समय जनरल डिब्बे या दीनदयाल डिब्बों में सफ़र करती है, जिनको दीनदयाल डिब्बा कहा जाने लगा है। और इस डिब्बे के हिसाब से लोग सफ़र करते हैं और सबसे ज़्यादा जो लोग सफ़र करते हैं वो करते हैं दीनदयाल डिब्बों में। भले ही पांच डिब्बे होंगे पर पूरी गाड़ी के बराबर उनमें यात्री होंगे, क्योंकि उनमें 132 की जगह 108 की जगह लगभग लगभग 400 आदमी आपको पाए जाएंगे, जो खड़े खड़े भी यात्रा करेंगे, बैठ के भी यात्रा करेंगे, डब्बे किनारे भी यात्रा करेंगे, सीढ़ी पे भी यात्रा करेंगे, बाथरूम में भी यात्रा करेंगे, दरवाजे किनारे भी यात्रा करेंगे। जैसा उनको जगह मिलेगी, चाहे वो खड़े होने की हो, वो यात्रा करते हैं यहाँ पर नजर आएंगे।
पर यहाँ पर जो हम आपको बताया कि अल्प आय वर्ग के लिए जो रेल यात्रा होती है, संघर्ष होती है। हम प्रीमियम ट्रेनें चला रहे हैं, हम वंदे मातरम एक्सप्रेस चला रहे हैं, हम शताब्दी चला रहे हैं, हम दुरंतो चला रहे हैं, हम तमाम तरह की विश्व स्तरीय गाड़ी चला रहे हैं, पर इसके साथ साथ हमको छोटी गाड़ियों को भी अपग्रेड करना पड़ेगा, हमको छोटी गाड़ियों में डब्बे बढ़ाने पड़ेंगे। और अगर हम देखते हैं कि यहाँ पर जिस यात्रा में, जिस रूट पर सबसे ज़्यादा जनरल यात्री जाते हैं, अगर हम बात करें, अगर हम राजधानी लखनऊ की बात करें, लखनऊ से मुंबई और तमाम बड़ी जगह पर लोग काम करने के लिए जाते हैं, तो अगर यहाँ पर लोग जाते हैं, दिल्ली की बात करें, दिल्ली से तमाम प्रदेशों में लोग काम करने जाते हैं, चाहे वो पूर्ववर्ती भारत की बात हो या पश्चिमी भारत की बात हो, लोग जाते हैं, मुंबई जाते हैं, केरल जाते हैं, तमिलनाडु जाते हैं, चेन्नई जाते हैं, गुजरात जाते हैं, काम करने जाते हैं, वहाँ उनको काम मिलता है, अच्छी मजदूरी मिलती है। उसके चलते अगर वो आवागमन करते हैं तो वहाँ पर उनके लिए आपको पता है कि बड़ी संख्या में लोग जाते हैं, तो यहाँ पर दीनदयाल कंपार्टमेंट की संख्या बढ़ानी चाहिए। भाई अगर उनको जाना है तो ज़रूरी नहीं कि आपको 400 यात्री वाले डिब्बे में जाना पड़े, हालांकि डिब्बा 132 108 का होता है, पर वहाँ पर इतनी बड़ी संख्या में यात्री सफ़र करते हैं कि वहाँ पर यात्रा करना, 24 घंटे की यात्रा करना दुश्वार हो जाता है। किस तरह से लोग गहमा गहमी संघर्ष के बीच उस बड़ी यात्रा को करते हैं, उनका दिल जानता है या जानता है उनका मन, क्योंकि उनका संघर्ष वही जानते हैं किस तरह गर्मी में, किस तरह सर्दी में अपने बाल बच्चों के साथ, अपने परिवार के साथ, चूंकि वो महंगा टिकट नहीं ले सकते, वो थर्ड एसी का और स्लीपर का टिकट नहीं वहन कर सकते हैं परिवार के साथ में, इसलिए वो दीनदयाल कंपार्टमेंट जाते हैं। और दीनदयाल कंपार्टमेंट में अगर उनको जगह नहीं मिलती तो उनका जो मन होता है वो निराश हो जाता है और वो सरकार को कोसते हुए, रेल मंत्रालय को कोसते हुए बैठकर किसी तरह अपनी सफ़र करते हैं, क्योंकि उनको अपनी आजीविका के लिए अपने दूसरे स्थान पर जाना, अपनी जीविका वाले स्थान पर जाना है। और इस तरफ रेलवे का ध्यान देना बहुत जरूरी है। अगर हम बात करते हैं एसी कंपार्टमेंट्स की, तो वहाँ पर भी हम देखते हैं कभी चद्दर गंदी होती है, कभी वहाँ पर चार्जिंग काम नहीं करता है और आठ आठ घंटे की यात्राएं हो जाती हैं। और वहाँ पर जो वातानुकूलित की बात की जाती है, वहाँ पर वातानुकूलित माहौल बन ही नहीं पाता है, एसी ही फेल हो जाता है और यात्रियाँ, जो यात्री होते हैं वो परेशान होते हैं। हम बात करते हैं बड़ी बड़ी, हम बात करते हैं निजीकरण की, हम बात करते हैं व्यवस्थाओं की, पर यहाँ पर व्यवस्थाओं को बेहतर कौन करेगा, यहाँ ट्रैक को बेहतर कौन करेगा? कुछ ट्रैक ऐसे अगर हम बात करें तो कुछ ट्रैक में आप 300 किलोमीटर की यात्रा मात्र चार साढ़े चार घंटे में कर सकते हैं। कुछ गाड़ियाँ ऐसी हैं जहाँ पर आप चार किलो चार सौ किलोमीटर की यात्रा मात्र पाँच घंटे में कर सकते हैं। और कुछ रूट ऐसे हैं जहाँ पर आपको 300 किलोमीटर की यात्रा करने के लिए छः से सात घंटे लगाने पड़े, कई बार आठ घंटे भी लगते हैं। और यहाँ भी सबसे बड़ा झोल जाल ये है कि एक्सप्रेस बताया जाता है, वो, वो गाड़ी हर स्टेशन पर रुकती चली जाती है, यानी पैसेंजर बन जाती है।
ये भी आम जनता के साथ छलावा है। अगर आप एक्सप्रेस की बात कर रहे हैं, अगर सुपरफास्ट की बात कर रहे हैं, तो आपकी गाड़ी का जो स्टॉपेज है वो कम से कम स्थानों पर होना चाहिए, पर ऐसा नहीं होता है। और जहां मन होता है, जहां नए नए स्टॉपेज बना दिए जाते हैं और ट्रेनों को रोका जाता है और कहा जाता है कि ट्रेनों को जो पासिंग है उसके लिए हम रोकते हैं। खैर, अब पास, पासिंग हो या निकाल रहा हो, गाड़ी पिछली आ रही आगे आ रही हो, पर यहाँ पर जो देरी होती है उसका खामियाजा आम जनता क्यों भुगते हैं? उसने टिकट लिया है, उसको समय के हिसाब से अगर छः घंटे की आप दूरी बताते हैं कि उसका गंतव्य टाइम ये रहेगा, उसका आगमन टाइम ये रहेगा, तो गंतव्य और आगमन टाइम पे वहाँ पर पहुँचना चाहिए, जाना चाहिए और आना चाहिए। पर यहाँ पर जो ट्रेनें हैं वो अमूमन हम देखते हैं कि गलत समय पर ही चलती हैं। भारत में ट्रेनों का लेट होना बहुत आम बात है। हाँ, अगर ये बात सर्दियों में होती है तो मान सकते हैं कि सर्दियों में है और सर्दियों के माध्यम से वहाँ पर कोहरा होता है तो जो जो डस्टी होती है वो कम हो जाती है और इसके कारण गाड़ियाँ स्लो चलती हैं, उस समय गाड़ियाँ लेट हो सकती हैं कोहरे के कारण, धुंध के कारण। पर यहाँ पर अगर गर्मी होती है, भारतीय उपमहाद्वीप में अगर बात करें, उत्तर भारत की हम बात करें तो उत्तर भारत में केवल दो महीने सर्दी पड़ती है और अगर कोहरे की बात करें तो केवल एक महीना, बाकी ग्यारह महीने यहाँ पर डस्टी की कोई समस्या नहीं होती है। यहाँ पर आप आराम से गाड़ी को चला सकते हैं, पर उसके बावजूद यहाँ गाड़ियाँ लेट होती हैं और खामियाजा भुगतती आम जनता। तो यहाँ पर रेल को तमाम चीज़ों में अपग्रेड होना पड़ेगा। भारतीय रेल अगर विश्व की चौथी सबसे बड़ी रेल सेवा है तो यहाँ पर आपको उसके हिसाब से काम भी करना होगा, आपको व्यवस्थाएं बनानी पड़ेगी, आपको यात्री सुविधाओं को ध्यान देना होगा, आपको टिकट व्यवस्था बढ़िया करनी पड़ेगी, आपको आरक्षण प्रणाली में काम करना पड़ेगा। अभी हाल में ही हमने देखा कि रेलवे में एक बेबी बर्थ लगाई गई है और बेबी बर्थ इसलिए लगाई गई है कि जो माँ अपने बच्चों के साथ यात्रा करती हैं तो कई बार वो जो यात्रा करती हैं, जो सीट होती है बड़ी छोटी होती है, उस पर वो लेट नहीं पाते और कई बार उनके बेबी को, उनके बच्चे को नुकसान भी हो जाता है। इसके चलते एक स्टॉपर के साथ साथ वहाँ पर एक बेबी बर्थ लगा दी जाती है और बेबी बर्थ के माध्यम से वहाँ पर अब बच्चे भी लेट सकते हैं, यानी तीन, दो से तीन साल का वहाँ पर शिशु अपनी माँ के साथ आराम से ले सकता है। और ये अभी जो सुविधा है बेबी बर्थ की, ये बर्थ, बेबी बर्थ की सुविधा अभी दो दिन पहले ही शुरू हुई है और इस सुविधा के माध्यम से यहाँ पर माओ को आराम दिया गया है। पर यह सुविधा केवल एक है और ये अभी हाल में शुरू की है। इसके अलावा सुविधाओं की बात तमाम है, चाहे साफ सफाई की हो, चाहे प्रसाधन की हो, चाहे पानी की हो, चाहे शौचालय की हो, चाहे कीट पतंगों की हो, चाहे वातानुकूलित का हो कि अगर एसी डिब्बा है तो वो उसमें ठंडक होनी चाहिए, वातानुकूलित होना चाहिए, पर यहाँ पर एसी छः छः घंटे फेल हो जाते हैं। तो अब इस माध्यम से जो हमारा मुद्दा है, जो विश्व की चौथी सबसे बड़ी रेल सेवा है। उस रेल सेवा में अगर हम आगे बढ़ रहे हैं, अगर हम एक सौ अस्सी किलोमीटर की वंदे मातरम एक्सप्रेस को ला रहे हैं, वो चल रही है, तो यहाँ पर हमको कुछ व्यापक और भी सुधार करने पड़ेंगे। व्यापक सुधार यहाँ पर ट्रैक्स पर करने पड़ेंगे कि अगर ट्रैक्स पे काम नहीं होता है तो रूट बदला जाता है, और रूट बदला जाता है तो समय लगता है और समय के खामियाजा भुगतता है आम यात्री। ट्रैक्स बदलने पर काम हो, यात्री सुविधाओं पर काम हो, आरक्षण प्रणाली पे काम हो, बेहतर ट्रैक पे काम हो, ट्रेनों के नियमितीकरण पर काम हो कि कम से कम गाड़ियां समय पे चलें, और साथ ही साथ जो व्यावसायिक व्यवस्थाएं हैं ट्रेन स्टेशनों पे, वहाँ को भी अपग्रेड किया जाए। वहाँ पर भी अगर दीनदयाल उपाध्याय या दीनदयाल कंपार्टमेंट हमने बनाए हैं तो दीनदयाल कंपार्टमेंट के हिसाब से स्टेशन पर भी व्यवस्थाएं की जाए। और साथ ही साथ अपने कार्यक्रम के माध्यम से मैं एक ही बात कहना चाहूँगा कि विश्व की चौथी सबसे बड़ी रेल सेवा है, इसको हमको अपग्रेड करना है, इसको हमें आगे बढ़ाना है, इसमें अपनी पहल करनी है। और मैं अपने कार्यक्रम के माध्यम से रेल मंत्री से यही कहना चाहूँगा कि हमको रेल मंत्रालय, वो रेल मंत्रालय इसमें अठारह मंडल हैं, यहाँ पर कम से कम अठारह बड़ी सुविधाओं पर हमको ध्यान देना है। ट्रैक्स हो गए, सीट्स हो गई, रफ्तार हो गई, साफ सफाई हो गई, शौचालय हो गई, खान पान हो गया, बेहतरीकरण हो गया, और आवागमन को निश्चित समय पर संचालन करना बहुत ज़रूरी है। और साथ ही साथ प्रयास होना चाहिए कि ट्रेन में जो भी यात्री है वो आपका अतिथि है। अतिथि देवो भव की भावना से हम चलते हैं, उसी भावना के साथ हमको चलते हुए आगे बढ़ना है। और साथ ही साथ जो तमाम यात्री इसमें यात्रा कर रहे हैं उनको उनका अधिकार के हिसाब से सीट देना भी रेल का, रेलवे का दायित्व है, रेलवे का कर्तव्य है। अगर रेलवे अपना कर्तव्य निभाएगा तो कोई यात्री को खड़ा होकर नहीं जाना पड़ेगा और यात्री अपनी जो एक यात्रा है उसको खुश मिजाज माहौल से और रेल मंत्रालय को एक बधाई देते हुए, धन्यवाद देते हुए करें, ना कि रेल मंत्रालय को कोसते हुए। क्योंकि हम देखते हैं जब यात्री संघर्ष करता है, परेशान होता है, गर्मी से बेहाल होता है, पानी से बेहाल होता है, तो केवल केवल रेल मंत्रालय को कोसता नजर आता है, सरकार को कोसता नजर आता है। तो मेरा मानना यह है, सरकार अगर काम कर रही है तो दिखना चाहिए, ना कि कागजों पर, धरातल पर भी। और जनता से भी यही उम्मीद करना चाहूँगा कि समय समय पर रेल मंत्रालय को अपने सुझाव देते रहें और रेल मंत्रालय से भी यही उम्मीद करूँगा कुछ बड़ी सुविधाओं पर ध्यान देना है। और जब हम कुछ बड़ी सुविधाओं पर काम करेंगे तो निश्चित रूप से ही भारतीय रेल, जो दुनिया की चौथी सबसे बड़ी रेल सेवा है, वो आगे जाकर विश्व की सबसे बड़ी रेल सेवा बन सकती है। और साथ ही साथ जनता से भी ये हमारा अनुरोध है कि अगर ट्रेन में जा रहे हैं तो वहाँ पर भी स्वच्छता का पूरा ध्यान रखें या वहाँ थूके नहीं। और जो भारतीय रेल है, जो विश्व की सबसे बड़ी रेल सेवा है, चौथी रेल सेवा है, उसको बेहतर बनाने का प्रयास किया जाए और अपनी रेल समझ के, यानी अपना संसाधन समझ के उस रेल में यात्रा करें, उसको बेहतर करें, जिससे कि भारत आगे चल चलकर आगे एक बहुत बड़ी रेल सेवा के रूप में स्थापित हो सके। आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।